JAI SHRI KRISHNA, हर हर महादेव। कैसे हैं आप सब लोग? हम आप सभी लोगों के लिए ईश्वर से प्रार्थना करते हैं कि आप सभी लोग बहुत खुश रहें, स्वस्थ रहें, मस्त रहें, पॉजिटिव रहें और अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ें। आप बहुत सारी सफलता प्राप्त करें। डियर, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके channel spiritual love 1111 में। तो आज इस रीडिंग में हम आपको बताने वाले हैं कि आप जिनसे प्यार करते हैं, जिनके बारे में आप दिन रात सोचते हैं, फाइनली उनका आखिरी फैसला क्या होगा अब आपको लेकर, इस रिश्ते को लेकर, वो क्या सोचते हैं आपके लिए, इस रिश्ते के लिए, उनका कोई फैसला है भी या फिर नहीं, क्या सोच रहे हैं। तो इस रीडिंग में हम ये सब कुछ बताने वाले हैं आपको। तो लंबी सी गहरी सांस लीजिए। जिनके बारे में भी आप जानना चाहते हैं, मन ही मन में उनके बारे में सोचकर उनका फेस विजुअलाइज करके एक ऑप्शन, एक नंबर चूज़ करिए। उसके बाद आप अपनी रीडिंग देखिए। अगर कुछ देर रीडिंग सुनने के बाद आपको ऐसा लगे कि ये रीडिंग आपसे मैच नहीं करती, रेजोनेट नहीं करती, तो कोई बात नहीं, थोड़ी सी समझदारी दिखाइए, क्योंकि ये जर्नल रीडिंग है, आपकी पर्सनल रीडिंग नहीं है। और अगर आप हमसे पर्सनल रीडिंग लेना चाहें तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारा नंबर है 8737087414। हम्म, आप इस नंबर पे व्हाट्सअप करके जानकारी ले सकते हैं कि पर्सनल रीडिंग कैसे ली जाती है, उसका क्या प्रोसीजर है। लेकिन डियर, पर्सनल रीडिंग पेड होती है, ठीक है। और देखिए, अगर आप स्पिरिचुअल जर्नी में हैं, ठीक है, अगर आप अपनी ज़िंदगी में कुछ अच्छा करना चाहते हैं या फिर आप अपनी ज़िंदगी में एक सुकून की तलाश में हैं, आप आध्यात्मिकता में आगे बढ़ना चाहते हैं, आप इंटरेस्टेड हैं किसी भी चीज़ को लेकर, लाइफ में सक्सेस नहीं है, मन शांत नहीं है, कोई रास्ता नहीं मिल रहा, बहुत सारी समस्याएं हो सकती हैं, तो आ, हमने आप सभी लोगों के लिए हिमालय में एक छोटा सा मेडिटेशन सेंटर ओपन किया है। नवरात्रि से उसका सेशन स्टार्ट हो रहा है। 9 दिन की साधना है जिसमें meditation, mantra chanting, healing, chakra balancing, aura cleansing, aura protecting, बहुत सारी चीज़ें हम यहाँ पर कराने वाले हैं, बताने वाले हैं, जो कि आपके जीवन के लिए बहुत अच्छा साबित होगा, ठीक है। तो हिमालय में, हिमाचल प्रदेश के कुल्लू डिस्ट्रिक्ट में पुलगा विलेज में हमारा मेडिटेशन सेंटर है जिसका नाम है अपदीपो भव। यदि आप वाकई अपनी स्पिरिचुअल, स्पिरिचुअलिटी को लेकर सीरियस हैं, और अपने जीवन में एक आत्मिक आध्यात्मिक उन्नति करना चाहते हैं, तो आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे सेंटर पे। ठीक है, I hope कि आपने एक ऑप्शन चूज़ कर लिया होगा, एक नंबर चूज़ कर लिया होगा। चलिए अब आप अपनी रीडिंग देख लीजिए। ठीक है, जय श्री कृष्णा।
ऑप्शन नंबर वन, कैसे हैं आप? I hope कि आप बहुत अच्छे होंगे, खुश होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, पॉजिटिव होंगे और अपनी लाइफ में आगे बढ़ रहे होंगे। डियर, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके channel spiritual love double one double one में। तो डियर, आप जानना चाहते हैं कि आप जिनसे प्यार करते हैं वो आपके बारे में क्या सोचते हैं, इस रिश्ते के बारे में क्या सोचते हैं और उनका आखिरी फैसला क्या होगा आपके लिए, इस रिश्ते के लिए। ठीक है, तो चलिए सबसे पहले स्ट्रॉन्ग साइन की बात करें। हाँ, स्ट्रॉन्ग साइन है यहाँ पर टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉन, वृषभ, कन्या, मकर राशि, कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसियस, कर्क, वृश्चिक, मीन राशि। ठीक है, और देखिए यहाँ पर जेमिनाई, लिब्रा, एक्वेरियस भी है, मिथुन, तुला, कुंभ राशि, एरीस, लियो, सैजिटेरियस की एनर्जी थोड़ी सी कम है। डियर पाइल नंबर वन, अगर हम डेट ऑफ बर्थ की बात करें तो किसी महीने की सात तारीख, पाँच तारीख, बारह तारीख, बीस तारीख, सत्ताईस तारीख, छब्बीस तारीख, छः तारीख, पंद्रह तारीख, चौबीस तारीख हो सकती है। ठीक है, और अगर हम बर्थ मंथ बताएं यहाँ पर, तो बर्थ मंथ है यहाँ पर जुलाई, जून, अगस्त, जनवरी, सितंबर, मार्च। मार्च बहुत स्ट्रॉन्ग है। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर initial L S R O D V N I P K J H V, ठीक है, ये है यहाँ पर इनिशियल। तो डियर पाइल नंबर वन, इनका जो आखिरी फैसला है वो कुछ ऐसा है जैसे कि ये एक ऐसे इंसान हैं जो समाज के बारे में, परिवार के बारे में बहुत ज़्यादा सोचते हैं, बहुत मतलब बहुत ज़्यादा। और इनकी एक कोशिश होती है कि मेरी वजह से कभी किसी को हर्ट मैं ना करूं, मेरी वजह से लोगों के फेस पर स्माइल तो होनी चाहिए, लेकिन मेरी वजह से किसी की आंखों में आंसू नहीं देख सकती मैं, आंसू नहीं देख सकता मैं। और इसी चीज़ का इनके घर वाले बहुत जमकर फ़ायदा उठाते हैं, ठीक है। और उनके लिए ये कुछ भी कर सकते हैं, इनकी फैमिली इनके लिए फर्स्ट प्रायोरिटी है। और बहुत समय से ये एक एक करके अपनी खुशियों का गला घोटते जा रहे हैं, सिर्फ और सिर्फ अपने परिवार के लिए। और इनकी जो फैमिली है, एट्टी परसेंट, एट्टी परसेंट आप यकीन नहीं करेंगे, इनकी कार्मिक फैमिली है। और इनकी जो फैमिली है उन्हें इनकी खुशियों से कुछ खास लेना देना नहीं है। इन्हें क्या पसंद है, क्या नहीं पसंद है, ये कब खुश हैं कब दुखी हैं, उन्हें इस बात से कोई मतलब नहीं है। उन्हें सिर्फ इस बात से मतलब है कि तुम हमारी खुशियाँ पूरी करते रहो, हमें क्या चाहिए क्या नहीं चाहिए, बस तुम इस बात का ध्यान देते रहो, बाकी हमसे कोई मतलब नहीं, ठीक है। तो ये ऐसा कोई काम कभी कर नहीं सकते जिससे फैमिली हर्ट हो जाए, आप ये भी समझ लीजिए। ये फैमिली को कभी हर्ट कर नहीं सकते। तो ये अंदर ही अंदर घुट रहे हैं इस टाइम पर। ये आपके लिए एक्शन लेना चाहते हैं, पक्की बात है, बहुत समय से आपसे बहुत प्यार भी करते हैं, आपके बारे में बहुत ज़्यादा सोचते भी हैं, लेकिन इन्हें समझ नहीं आ रहा मैं क्या करूं, परिवार के खिलाफ कैसे जाऊं। और हम यहाँ पर देख रहे हैं कि आप जो भी हैं, मेल हो फीमेल हो, आप शायद माँ भगवती महाकाली के परम भक्त हैं और आपने अपने जीवन की नैया पूरी तरीके से महाकाली को समर्पित कर दी है कि हे माँ, अब ये मेरा जीवन तुम्हारे सहारे है, तुम पे छोड़ दिया मैंने, तुम चाहो तो पार लगाओ और तुम चाहो तो डुबा दो, सब तुम्हारे ऊपर है। तो अब आपने पूरी तरीके से जिस तरह से माँ भगवती के सामने खुद को समर्पित किया है, तो ऐसा समझ लो कि माँ भगवती तो नेगेटिविटी को ही क्लियर करने के लिए जानी जाती हैं, माँ महाकाली तो सभी दुष्टों और राक्षसों का वध करने के लिए ही जानी जाती हैं, और आप महाकाली के बहुत करीब हैं। कितने लोग हैं महाकाली को मानने वाले, प्लीज़ कमेंट करके बताएंगे।
तो
जो इनकी कार्मिक फैमिली है, माँ भगवती बहुत जल्द इन्हें एहसास कराने वाली हैं कि बेटा तू इनके लिए गला भी काट के रख देगा ना, गला क्या खुद को पूरे तरीके से टुकड़े टुकड़े काट देगा ना, तब भी इनको कभी भी तेरी वैल्यू नहीं होने वाली। इनको तब भी तेरे से कोई मतलब नहीं रहेगा। धीरे धीरे माँ भगवती इन्हें एहसास कराएंगी, ठीक है। और ये समझ लीजिए फिफ्टी परसेंट तो एहसास इन्हें हो भी चुका है, पर बस प्यार और परिवार के बीच थोड़े से फंस के रह गए हैं ये। हाँ, थोड़े से फंस के रह गए हैं। आप ये समझिए कि आपकी और इनकी, आप दोनों की एनर्जी रिफ्लेक्ट हो रही है, आप दोनों की एनर्जी मिरर कर रही है, और आपको भी इस चीज़ का कहीं ना कहीं पूरा पूरा आभास है, पूरा पूरा एहसास है। हम्म, आपको भी, आप दोनों ही एक दूसरे को महसूस कर पा रहे हैं। तो बहुत जल्द इनका जो आखिर, आखिरी फैसला है ना, हम ये नहीं कहते कि आपके लिए, हम ये कहेंगे कि खुद के लिए होगा। अब तक इन्होंने सबसे प्यार किया, सबके लिए बहुत कुछ किया, किसी को इनसे कोई मतलब नहीं है, कोई लेना देना नहीं है, और इस चीज़ को उन्होंने बहुत गहराई से समझा भी। तो अब ये सेल्फ लव की तरफ बढ़ रहे हैं, खुद से प्रेम करने की तरफ। खुद से प्रेम करना मतलब अपने, अपनी आत्मा से प्रेम करना, और आत्मा ही परमात्मा का अंश है, ठीक है। तो जैसे ये सेल्फ लव करना शुरू कर देंगे, वैसे वैसे इन्हें आपके प्यार का, आपके सच्चे प्यार का, आपके ट्रू लव का एहसास होना शुरू हो जाएगा। हम्म, ये कहीं ना कहीं माँ भगवती की परियोजना है कि सबसे पहले स्पिरिचुअलिटी में वही कदम रख सकता है जो सेल्फ लव करना जानता हो, क्योंकि जब तक आपके अंदर प्रेम नहीं है, आप दूसरों को क्या प्रेम बांटेंगे। जब तक आप खुद से प्रेम नहीं करते, आप दूसरों के प्रेम की क्या इज्जत करेंगे, ठीक है। तो उस चीज़ को ये बहुत गहराई से समझेंगे, ठीक है। और एक समय ये आएगा कि जिस चीज़ के लिए आपने इतने लंबे समय से पेशेंस रखा है, आपने इंतज़ार किया है, आपको उसके शुभ परिणाम मिलेंगे। कैसे? कैसे? ये बहुत जल्द आपके लिए एक्शन लेंगे विद इन वन मंथ, ठीक है, विद इन वन मंथ। अभी बहुत स्लो एनर्जी है, लेकिन एक महीने के अंदर इनके अंदर जो भी भ्रम है अपने परिवार को लेकर, वो सारा टूटने वाला है बहुत बुरी तरीके से। कोई है इनकी ज़िंदगी में जो आएगा और इनको बहुत अच्छे से समझाएगा कि तू उन लोगों के पीछे भाग रहा है जिन्हें तुझसे कोई मतलब नहीं है, और जो तुझसे परम मतलब आत्मा की परम गहराइयों से जो प्रेम करती है, प्रेम करता है, तुझे उसकी कद्र नहीं है। अब हमें नहीं पता भगवती किसे इनकी ज़िंदगी में भेजने वाली हैं जो इन्हें समझाएंगी, ये समझाएंगे, मेल फीमेल जो भी आएंगे उनके समझाने से इन, इन पे बहुत असर होगा, बहुत असर होगा और ये आपकी तरफ आएंगे। अभी ये अकेले चलने से डरते हैं, अभी इन्हें डर लगता है कि समाज इनका त्याग कर देगा, परिवार इनका परित्याग कर देगा, कहाँ जाएंगे, क्या करेंगे। पर एक समय वो आएगा जब इंसान खुद से प्रेम करने लगता है ना, जब वो आध्यात्मिक यात्रा पर निकल पड़ता है, तो सबसे पहले जो घटना घटती है वो ये है कि इंसान के अंदर से डर मर जाता है, डर ख़त्म हो जाता है। और इनका भी डर पूरी तरीके से ख़त्म होगा, समझ रहे हैं, पूरी तरीके से इनका डर ही ख़त्म हो जाएगा, नष्ट हो जाएगा और ये अकेले चल पड़ेंगे। अभी इनकी हम एनर्जी बताएं, बहुत बहुत बर्डन लेके चल रहे हैं, बहुत बर्डन लेके, ठीक है। इनके सामने बहुत सारे लोगों के चेहरे उतर गए हैं, असलियत आ गई है, लेकिन फिर भी ये बहुत सोच रहे हैं क्या करूं क्या ना करूं, ये मेरे अपने हैं, इनको कैसे छोड़ूं, इन्होंने मेरे लिए इतना कुछ किया, इनका परित्याग कैसे करूं, बहुत सारी चीज़ें। लेकिन जब आपके बारे में सोचते हैं ना, तो इनको लगता है कि सुकून तो मुझे उससे ही मिलता है, मेरे सुकून की वजह तो एक वो ही है, एक वही है जो मुझे समझती है, एक वही है जो मुझे समझता है। तो इस कनेक्शन में बहुत जल्द एक बहुत बड़ी मेजर घटना घटने वाली है। हम्म? तो आप जो भी साधना कर रहे हैं, प्लीज़ आप उसे कंटिन्यू करिए, आप उसे कंटिन्यू करिए, क्योंकि उसके बहुत शुभ परिणाम, बहुत ही शुभ परिणाम आपको मिलने वाले हैं। आप ये समझ लीजिए। ये एक समय वो आएगा कि जिस एनर्जी में आज आप हैं ना, ध्यान साधना, meditation, manifestation कर रहे हैं, एक समय पर ये सारे झूठे रिश्तों को, जो स्वार्थपूर्ण रिश्ते हैं, उनको छोड़ के, उनको पीछे छोड़कर अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ जाएंगे। और एक दिन ये आपको मैनिफेस्ट करेंगे, एक दिन ये पूरी तरह से खुद को परमात्मा को समर्पित कर देंगे। मान लीजिए कि आज आपको ऐसा लगता है कि चीज़ें ख़त्म हो गई हैं, ना, कुछ भी ख़त्म नहीं हुआ है। ये अंत अंत नहीं, ये अंत आरंभ है, आरंभ है ये। बस पेशेंस रखिए थोड़ा सा और। और जो लोग ना जैसे कि अनमैरिड हैं, तो उनके पार्टनर का आखिरी फैसला होगा आपसे कोर्ट मैरिज करना। हाँ जी, आपसे कोर्ट मैरिज करना। अब इसके लिए आपको एंजल्स नंबर भी दिख रहे हैं, आपको मिरर नंबर्स होते हैं, जैसे वन टू टू वन, ठीक है, one three three one, mirror number. तो जब भी आपको ये मिरर नंबर्स दिखते हैं तो आप ऐसा समझिए कि जो तेरा हाल है वही मेरा हाल है, मतलब सेम सेम एनर्जी है दोनों की। हाँ, सेम सेम एनर्जी है अगर आपको दिख रहे हैं। और इनको भी कहीं ना कहीं रिपीटेड नंबर शो हो रहे हैं और इन्हें भी आपकी एनर्जी महसूस हो रही है। तो इनको ऐसा लगता है कि यार आप कहाँ से कहाँ पहुँच गए और ये ये अपनी ज़िंदगी में एक ही जगह स्टक होके रह गए, एक ही जगह अटक कर रह गए, इन्हें ऐसा लगता है। समझ रहे हैं आप? इन्हें आज जिन चीज़ों पर ट्रस्ट नहीं है, जिन चीज़ों पर यकीन नहीं है, आने वाले समय में इन्हें बहुत ट्रस्ट बढ़ने वाला है आपके ऊपर। और आने वाले समय में हम देख रहे हैं कि आपका थर्ड आई चक्रा भी एक्टिवेट हो रहा है। हाँ जी, आप दोनों एक दूसरे का सुकून हो, आप दोनों एक दूसरे के जीने की वजह हो। बस सांसारिक, पारिवारिक, सामाजिक चीज़ों में उलझ कर आपका रिश्ता थोड़ा सा ज़्यादा उलझ गया है, ठीक है, पर कोई बात नहीं, जब दोनों एक ही एनर्जी पर होंगे ना तो इस चीज़ को भी आप लोग सुलझा लेंगे। क्योंकि जब आप दोनों एक ही एनर्जी पर होंगे तो एक दूसरे को समझना बहुत आसान होगा और जो भी समस्याएं हैं उनका सॉल्यूशन निकालना भी बहुत आसान हो जाएगा। हम्म तो डियर, आप अगर ये जानना चाहें कि वो आप सोचते क्या हैं आपके बारे में, तो बस वो यही सोचते हैं कि शायद मैं गलत हूँ, आखिर मैं कब तक अपनों की वजह से अपनी खुशियों का गला घोटती रहूँगी, घोटता रहूँगा। एक ही इंसान तो मुझे मिला जिसने मुझे जीना सिखाया, एक ही इंसान तो मुझे मिला जिसने मुझे हंसना सिखाया, एक ही इंसान था वो केवल, जो मुझसे बिना किसी डिमांड के प्यार करता है, बिना किसी स्वार्थ के प्यार करता है, जिससे मुझसे कुछ नहीं चाहिए सिर्फ मेरे अलावा, और मैंने उसको ही रुलाया है सबसे ज़्यादा। इन्हें अपनी एक एक गलती का हर दिन एहसास होता है और इनके कार्मिक परिवार परिजन जो भी हैं, परिवार वाले, एक एक करके उनका असली चेहरा इनके सामने आता है, आप ये समझ लीजिए। तो ये बहुत दिन तक नहीं चलेगा, इसका एंड बहुत जल्दी होने वाला है। हाँ, बहुत जल्दी इसका एंड होने वाला है।
तो डियर, इनकी क्या एनर्जी है हमने आपको बताया, इनका आखिरी फैसला क्या है, अभी नहीं पर बहुत जल्दी, बहुत पॉजिटिव तरीके से आपके सामने खुद को समर्पित ही कर देंगे ये, बहुत जल्दी, ठीक है। अभी तो सेल्फ लव की तरफ इनके पैर बढ़ चुके हैं, खुद से प्रेम करने की यात्रा इनकी शुरू हो चुकी है, खुद को समझने की यात्रा, खुद को खुश रखने की यात्रा, दूसरों के चक्कर में अपनी खुशियों को नहीं मारना है, अपनी खुशियों का गला नहीं घोटना है, ये समझदारी इनके अंदर आ चुकी है। तो पहला स्टेप होता है सेल्फ लव, खुद से प्रेम, उसके बाद ही एक अनकंडीशनल प्रेम की शुरुआत होती है, ठीक है। तो ये समझ लीजिए कि इस यात्रा की तरफ इनका पहला पड़ाव पर चुक पड़ चुका है, आगे बढ़ चुके हैं और बहुत जल्दी आप दोनों भी साथ ही होंगे, हम्म, क्योंकि तभी आपके प्रेम को समझेंगे। अभी तो पता नहीं कहाँ फंसे हुए, कहाँ उलझे हुए हैं। तो I hope कि आप समझ गए होंगे। जय श्री कृष्णा। अपना ख्याल रखिए, अपने अपनों का ख्याल रखिए। कौन क्या कहता है इस बारे में ना सोचें, क्योंकि लोगों का काम कहना ही होता है। वो पूरी ज़िंदगी कहेंगे आपको ज़्यादा, लोगों की नहीं, अपनी परवाह करनी है, अपने खुशियों की परवाह करनी है। और आप अगर हमें पहली बार सुन रहे हैं, आपका मन कहता हो, आपकी आत्मा कहती हो, तो आप हमारे चैनल को लाइक करके, शेयर करके, सब्सक्राइब करके हमें मोटिवेट भी कर सकते हैं, ठीक है। जय श्री कृष्णा। ऑप्शन नंबर टू, कैसे हैं आप? I hope कि आप अच्छे होंगे, खुश होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, पॉजिटिव होंगे और अपनी लाइफ में आगे बढ़ रहे होंगे। डियर, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके channel spiritual love double one double one में। डियर, आप जानना चाहते हैं कि जिनको सोचकर आप ये रीडिंग देख रहे हैं उनका आखिरी फैसला क्या होगा आपके लिए, उनका फाइनल डिसीजन क्या होगा आपको लेकर और इस रिश्ते को लेकर। हम्म, तो चलिए सबसे पहले हम स्ट्रॉन्ग साइन की बात करते हैं। यहाँ पर कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसेस बहुत स्ट्रॉन्ग है। कर्क, वृश्चिक, मीन राशि, टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉन भी बहुत स्ट्रॉन्ग है। वृषभ, कन्या, मकर राशि, जेमिनाई, लिब्रा, एक्वेरियस की एनर्जी कम है यहाँ पर। एरीज, लियो, सैजिटेरियस की एनर्जी भी कम है, ठीक है। डेट ऑफ बर्थ की बात करें, किसी महीने की सत्रह तारीख, दो तारीख, पाँच तारीख, चार तारीख, इक्कीस तारीख, आठ तारीख, पच्चीस तारीख, बाईस तारीख, अट्ठाईस तारीख और अठारह तारीख है। बर्थ मंथ है मई, अप्रैल, फरवरी, सितंबर, जनवरी। इनिशियल है T S A Y R J B L Y D H V, ठीक है, ये है इनिशियल। तो डियर पाइल नंबर टू, जिनके लिए आप रीडिंग देख रहे हैं ना, हम आपको बताएं कि ये जो भी हैं, मेल हो फीमेल हो, मैरिड हो अनमैरिड हो, करेंटली ये किन्हीं दो सिचुएशन में फंसे हुए हैं बहुत ज़्यादा। कैसे? जैसे कि किन्हीं दो चीज़ों को लेकर ये बहुत ज़्यादा स्ट्रगल कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा जगल कर रहे हैं। इन्हें समझ नहीं आ रहा है कि मैं कैसे चीज़ों को ठीक करूं, इन्हें समझ नहीं आ रहा है कि मैं इधर जाऊं कि इधर जाऊं। मान लीजिए कि एक एक कदम बहुत फूंक फूंक के रख रहे हैं, ये बहुत डर डर के रख रहे हैं, इन्हें समझ ही नहीं आ रहा है। जैसे कि ये मेंटली प्रिपेयर भी नहीं है कोई भी एक्शन लेने के लिए, कोई भी डिसीजन लेने के लिए। बस इनके अंदर बहुत गुस्सा आ रहा है, बहुत ज़्यादा गुस्सा आ रहा है, बेवजह का गुस्सा और अनकंट्रोल नेगेटिव थॉट्स इनके मन में, अनकंट्रोल, कंट्रोल नहीं कर पा रहे हैं। मन इनका अशांत होता जा रहा है, बेचैन होता जा रहा है। जैसे कि बात बात पर गुस्सा आ रहा है, बात बात पर लोगों पर भड़क रहे हैं। बस इनका ऐसा है कि बस लड़ाई करनी है, मुझे लड़ाई करनी है लोगों से, क्योंकि मन शांत ही नहीं है। अगर कोई अच्छा समझाता है तो लड़ाई हो जाती है। आप ये समझ लीजिए, आपको इनकी एनर्जी का शायद पूरा पूरा अंदाज़ा लग रहा है, क्योंकि आप इनसे बहुत डीपली कनेक्ट हैं। आप पूरी तरीके से जैसे कि इनके एनर्जी महसूस कर पा रहे हैं कि ये क्या महसूस कर रहा है, क्या चल रहा है इसकी ज़िंदगी में, वो बताएं या फिर आपको ना बताएं, सब कुछ आपको महसूस हो रहा है। और पता है, अगर कोई बात कोई बोलता है कि काम करना है, ऐसा करना है, तो ये उसको टाल रहे हैं, अभी नहीं, अभी नहीं, क्योंकि उस लेवल का माइंड सेट ही नहीं है कि कुछ करने का मन करे। नहीं, छोड़ दे रहे हैं बस। तो हम आपको बताएं बहुत स्ट्रांगली, यहाँ पर ये अपने माइंड के कंट्रोल में ही नहीं है। दरअसल इन्हें कोई और कंट्रोल कर रहा है, इन्हें कोई और नचा रहा है अपने हिसाब से, वो भी एक नेगेटिव एनर्जी। इन पर ब्लैक मैजिक हुआ है और जिसके कारण ये अपनी ज़िंदगी में कुछ भी ठीक नहीं कर पा रहे हैं, ठीक है, और बहुत ज़्यादा इनसिक्योर इनसिक्योर से महसूस करते हैं। हम्म?
अब आप समझ सकते हैं कि जब किसी पर ब्लैक मैजिक होता है, किसी भी, किसी पे कोई नकारात्मक ऊर्जा का प्रभाव होता है, तो फिर वो कुछ अच्छा नहीं करता, वो सब उल्टे सीधे काम करता है। और वो नकारात्मक ऊर्जा चाहती है कि इसका घर बर्बाद हो जाए, इसकी ज़िंदगी तबाह हो जाए, ये पूरी तरीके से बर्बाद हो जाए, और वो नकारात्मक ऊर्जा इनको बर्बाद करके ही मानेगी, ऐसा समझ लीजिए आप। हम्म तो और इसी वजह से वो अभी इस सिचुएशन में नहीं है कि वो आपके लिए एक्शन ले सकें, वो आपके लिए डिसीजन ले सकें। हम्म हम इस रीडिंग को बहुत गहराई से देखें तो हमें एक तरफ से ये महसूस होता है कि आप जो भी हैं, यहाँ पर ये तो क्लियर हो गया कि ये अभी नहीं ले पाएंगे, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि ये कभी नहीं ले पाएंगे। हम्म अभी मतलब हर चीज़ को ये पोस्टपोन कर रहे हैं कि से मिलना है, बात करना है, नहीं करना है, हर चीज़ को ये पोस्टपोन करने हैं, बाद में, बाद में, अभी नहीं, बाद में, अभी नहीं, बाद में। क्यों? क्योंकि मेंटली उतना स्ट्रांग नहीं है ना, ये उतना ज़्यादा स्ट्रांग नहीं है और इनके दिमाग में बहुत ज़्यादा अनकंट्रोल नेगेटिव थॉट्स आते रहते हैं, आते रहते हैं, आते रहते हैं। तो ये इंसान अंदर से पूरी तरीके से खोखला हो चुका है। अभी पता है, अभी एंजल्स आपसे क्या कहना चाहते हैं, universe आपसे क्या कहना चाहते हैं कि अभी तो ये डिसीजन नहीं ले रहे हैं, अभी तो ये आपके लिए कोई फैसला नहीं ले रहे हैं, लेकिन अब से तीन महीने बाद ये आपके पास वापस आएंगे। पर आपको इस वक्त इनके बारे में ना सोचकर अपनी ज़िंदगी के बारे में सोचना चाहिए, अपनी स्पिरिचुअल जर्नी के बारे में सोचना चाहिए। उससे क्या होगा, उससे इनके अंदर भी बहुत सारे परिवर्तन आएंगे, बहुत सारे। और जिस इंसान ने भी इन पर ब्लैक मैजिक कर रखा है, जिस इंसान ने भी इन्हें नेगेटिव एनर्जी से कंट्रोल करके रखा है, उससे इनको राहत मिलेगी। हम्म, उससे इनको राहत मिलेगी। और फिर वो नेगेटिव एनर्जी धीरे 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 अगर आप इनकी हीलिंग करते हैं, पहले आप अपनी हीलिंग करिए, अपना ऑरा स्ट्रॉन्ग करिए, उसके बाद आप इनकी हीलिंग करिए, इनका ऑरा स्ट्रॉन्ग करिए, जिससे meditation के बल पर आप इन्हें उस नेगेटिव एनर्जी से भी छुड़ा सकते हैं। ठीक है, आप डेली इनकी हीलिंग करेंगे तो इनके अंदर काफ़ी चेंजेस आएंगे।
और तीन महीने के अंदर ये आपके पास वापस आएंगे, तीन महीने के अंदर। पर अभी अभी डियर हम कुछ नहीं कह सकते इसमें कि अभी हाँ वो अभी अभी तो हम बताएं उनकी एनर्जी कैसी है। अभी तो जैसे कि छोटी छोटी बात पे गुस्सा आ जाना, छोटी छोटी बात पे लड़ाई करने लग जाना, ठीक है, छोटी छोटी सी बात पे डाउट करना, और जैसे कि हमेशा एक लड़ाई के मूड में रहना, समझ ही नहीं आ रहा है कि इंसान क्या चाहता है, क्योंकि वो अपने कंट्रोल में नहीं है, उन्हें किसी और ने कंट्रोल कर रखा है। वो अपनी भाषा नहीं बोल रहे हैं, किसी और की भाषा बोल रहे हैं। दरअसल वो तो अभी इस टाइम मात्र एक रोबोट की तरह है, उन्हें तो बस इस्तेमाल किया जा रहा है। हम्म? इसी वजह से ईश्वर कहना चाहते हैं कि आप अपनी मस्कुलाइन और फेमिनाइन एनर्जी को बैलेंस कर लीजिए, उसको संतुलित कर लीजिए, सब अपने आप धीरे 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 ठीक होने लग जाएगा। आप ये ना सोचें क्यों बात नहीं कर रहा है, क्यों एक्शन नहीं ले रहा, क्यों इग्नोर कर रही है, ये ना सोचें आप। आप इस सिचुएशन को पूर्णतः परमात्मा को समर्पित कर दें, हम्म? और आप बस एक होप के साथ, एक उम्मीद के साथ, एक पॉजिटिविटी के साथ उनका इंतज़ार करें, सही समय आने का इंतज़ार करें। रात हमेशा नहीं रहती, दिन भी आता है। ऐसे ही इस नेगेटिविटी का समय हमेशा नहीं रहेगा, आपका भी समय आएगा, ठीक है। तो अभी जो जैसा चल रहा है उसे स्वीकार कर लीजिए, उस पर रोने से, लड़ाई झगड़ा करने से कोई मतलब नहीं है। और आपको पता है कि आप कौन हैं? हम्म? दरअसल आप एक लाइट वर्कर हैं। लाइट वर्कर वो होता है जो रोशनी बांटता है, हाँ, जो उजाले बांटता है, जो लोगों के अंदर से अंधकार को निकालता है, प्रकाश को भरता है, जो लोगों के अंदर से नेगेटिविटी को ख़त्म करता है, पॉजिटिविटी को भरता है, जो लोगों को जीने की एक नई दिशा, एक होप देता है, एक उम्मीद देता है। और ये तो तब हो सकेगा ना जब आप अपने आप को खुद उस लायक बनाएं। आप हैं लेकिन आप खुद को कहीं भूले हुए हैं, इसी वजह से आप मार्ग भटक गए हैं, ठीक है, आप मार्ग भटक गए हैं। तो हम आपसे कहेंगे कि आप अपने मार्ग पर आ जाइए, चीज़ें अपने आप ठीक हो जाएंगी, हाँ, सब अच्छा हो जाएगा।
ज़िंदगी एक पहेली भी है, सुख दुख की सहेली भी है, और ज़िंदगी एक वचन भी तो है, इसे सबको निभाना पड़ेगा। हम्म? ज़िंदगी प्यार का गीत है, इसे हर दिल को गाना पड़ेगा। ज़िंदगी गम का सागर भी है, हंस के उस पार जाना पड़ेगा। हाँ, और ये जो बहुत स्ट्रांगली इन पर जो किसी ने ब्लैक मैजिक किया है, ठीक है, जो इन्हें अपने हाथ की कठपुतली बना रहा है, दरअसल वो एक मेल पर्सन है, वो एक इंसान, एक आदमी है, इंसान बोल रहे हैं मतलब एक पुरुष है वो। उनकी एज बता देते हैं, उनकी एज है थर्टी टू फोर्टी फाइव, इस एज के अराउंड है वो, ठीक है, जो कि आपके पर्सन को पूरी तरीके से अपने कंट्रोल में करने के लिए ब्लैक मैजिक का, नेगेटिव एनर्जीज़ का सहारा ले रहे हैं। लेकिन परमात्मा के घर में थोड़ी सी देरी हो सकती है, इस, इसका मतलब ये नहीं है कि देर हो गई है तो सच्चाई हार जाएगी, ठीक है, नहीं, सच्चाई नहीं हारेगी। एक दिन आप लोग एक होंगे और चीज़ें अच्छे से ठीक हो जाएंगी। बस अभी ये इंसान बहुत ज़्यादा फूक फूक कर एक एक कदम रख रहा है। हमें नहीं पता कि कौन है ये, आ, इनकी वाइफ है, इनकी फैमिली वाले हैं, इनके हस्बैंड हैं, इनके कौन है पता नहीं, आप जानते हैं ये, ये जो भी हैं, तो उनकी वजह से शायद बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा सोच समझ कर एक एक एक्शन ले रहे हैं, एक एक कदम उठा रहे हैं। हम्म, तो अभी आप पॉजिटिव होकर उनका साथ दीजिए, उनके लिए परमात्मा से प्रार्थना करिए, बाकी चीज़ें आप देखेंगे कि अपने आप ही धीरे धीरे ठीक हो जाएंगी। एक बात हम और बता देते हैं, ये जो अवसर आपको मिला है ना अपने ऊपर काम करने का, इसे गंवा मत देना, वरना ज़िंदगी में बहुत पछताएंगे आप, ध्यान रखना, ठीक है। समय है खुद पर ध्यान देने का, समय है अपनी आत्मिक उन्नति करने का, अपनी आध्यात्मिक उन्नति करने का। आप नहीं करते हैं तो आपकी चॉइस है, ठीक है। तो उनका आखिरी फैसला भी कोई फैसला नहीं है, लड़ने का फैसला है। हो सकता है कल आपसे लड़ाई कर लें, ओवर थिंकिंग कर रहे हैं, कान कोई भर रहा है बहुत ज़्यादा, हो सकता है कल आपको किसी बात के लिए खरी खोटी सुना दें, ये एनर्जी है उनकी। पर ये एक स्टेबल एनर्जी नहीं है कि भाई यही रहेगी सदा, बदलेगी एनर्जी, ठीक है। ये तो वो एनर्जी है जो कोई इनके अंदर भर रहा है, ठीक है। तो I hope कि आप समझ गए होंगे। जय श्री कृष्णा। अपना ख्याल रखिए, अपने अपनों का ख्याल रखिए। कौन क्या कहता है इस बारे में ना सोचें, क्योंकि लोगों का काम कहना ही होता है, वो पूरी ज़िंदगी कहेंगे। और आपको ज़्यादा लोगों की नहीं, अपनी परवाह करनी है, अपने खुशियों की परवाह करनी है। अगर आप हमें पहली बार सुन रहे हैं, आपका मन कहता हो, आपकी आत्मा कहती हो, तो आप हमारे चैनल को लाइक करके, शेयर करके, सब्सक्राइब करके हमें मोटिवेट कर सकते।
आप सभी के हृदय में बैठे परमात्मा को हमारा सादर प्रणाम। ओम मणिपद्मे हम, ओम साई राम।